घराने में जन्म लिया था। मेरी मम्मी एक बड़े बंगले में नौकरी करती थी। मेरे पापा दुनिया में नहीं थे। मेरे पापा की मृत्यु हुए दो साल बीत चुके थे, इसलिए मेरी मम्मी और मैं अकेले ही रहते थे। पहले जब मैं छोटी थी, मेरी मम्मी मुझे पड़ोसन के घर छोड़कर चली जाती थी। मैं पड़ोसन मौसी की बेटी के साथ खेलती रहती थी, लेकिन जब मैं पंद्रह साल की हो गई तो मेरी माँ मुझे भी अपने साथ काम पर ले जाती। मैं पहले भी कभी कभी मम्मी के साथ बंगले में चली जाती थी, लेकिन काम नहीं करती थी। लेकिन आज जहाँ मेरी मम्मी मुझे लेकर गई थी, वो बंगला कोई और ही था। मैंने माँ से पूछा तो वो कहने लगी कि यहाँ की मालकिन अच्छे पैसे दे रही है। मम्मी मुझे लेकर अंदर गई। मालकिन सामने आंगन में बैठी थी। मेरी माँ को देखकर उस औरत के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट आ गई। मेरी मम्मी ने उस औरत से मेरी पहचान करवाई। उस औरत ने अजीब नज़रों से मुझे सिर से पैरों तक बड़े गौर से देखा। मुझे उसका ऐसा देखना अच्छा नहीं लगा था। मम्मी ने कहा, आज के बाद से मेरी बेटी भी काम पर आया करेगी। वह कहने लगी, यह तो तुमने बहुत अच्छा किया। फिर मेरी मम्मी ने मुझे झाड़ू पकड़ाया और कहने लगी, तुम पूरे बंगले का झाड़ू पोछा लगाओ, इसके बाद किचन साफ कर देना, फिर मैं तुम्हें दूसरा काम बताती हूँ। यह कहकर मम्मी ने अपनी मालकिन की तरफ देखा और मालकिन ने मुस्कुराकर मेरी माँ को कमरे में जाने का इशारा किया। मेरी माँ मालकिन के साथ ही कमरे में चली गई और फिर कमरे का दरवाज़ा बंद हो गया। मैंने एक नज़र झाड़ू पर डाली और दूसरे इस बंगले पर। फिर गहरी सांस भरती हुई पूरे घर का झाड़ू लगाने लगी। मुझे कामकाज करने की आदत भी नहीं थी, इसलिए मुझे झाड़ू पोछा करने में पूरे दो घंटे लग गए थे और मैं यही काम करके पूरी तरह से थक गई थी। फिर मैं किचन में आई तो पूरा किचन गंदा था, बहुत ज़्यादा बर्तन जमा थे। देखकर मेरा रोने को दिल चाह रहा था। मैं यह सब काम अकेले कैसे कर सकती थी। खैर, मैंने बर्तन धोए, किचन की सफाई की, लेकिन साथ साथ में यह भी सोच रही थी कि मम्मी ने सारे काम तो मुझे बता दिए, तो मम्मी कमरे में क्या कर रही हैं। मैं किचन का काम करने के बाद बिल्कुल बेहाल सी हो गई थी। जब मैं बाहर आई तो मालकिन का कमरा अभी भी बंद था। मुझे भूख भी बड़ी तेज़ी से लग रही थी, इसलिए मैंने मालकिन के कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। कुछ देर बाद मम्मी ने कमरे का दरवाज़ा खोला था। वह बुरी तरह से पसीने से भीगी हुई थी। वह मुझसे कहने लगी कि तुम बाहर बैठो, मैं अभी आती हूँ। यह कहकर मेरी मम्मी ने दरवाज़ा बंद कर दिया और मेरी माँ के पास तो चादर भी नहीं था। लेकिन जब पाँच मिनट बाद वह कमरे से निकली तो वैसे ही चादर उनके सर पर लिपटी हुई थी।
जैसे वह पहनकर कमरे में गई थी। बाहर आते ही उन्होंने तुरंत कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया और मुझे अपने साथ लिए बंगले के बाहर आ गई। मम्मी की आंखें सूजी हुई थी, जैसे कमरे से रोकर आई हो। मैं यह सोच रही थी कि मम्मी ने कमरे में कोई काम भी नहीं किया, वह तो पूरा दिन मालकिन के कमरे में ही रही थी। सारा काम तो मैंने ही किया था, लेकिन मेरी माँ को देखकर यही लग रहा था जैसे वह बहुत थकी हो। न जाने ऐसा क्या काम किया होगा। मेरी माँ घर जाकर सबसे पहले अपने कमरे में चली गई और दरवाज़ा भी बंद कर लिया। मुझे बहुत ज़ोर से भूख लग रही थी और खाने को कुछ भी नहीं था। आधे घंटे बाद मेरी माँ अपने कमरे से बाहर आई। मैंने उनसे कहा कि मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी है। वह कहने लगी, तुम जाकर पड़ोस से सब्जी ले आओ, मैं तुम्हारे लिए रोटी बना देती हूँ। मैं पड़ोसन से सब्जी ले आई और इतनी देर में मम्मी मेरे लिए रोटी बना चुकी थी। रात को मम्मी ने मुर्गी का सालन बनाया जो मुझे बहुत पसंद था और मैंने खूब अच्छे से ही खाया। मेरी माँ ने मेरे लिए सुबह के लिए भी सालन रख दिया। कहने लगी, कल आकर खाना पकाना नहीं पड़ेगा, मैं काम पर जाने से पहले ही रोटियां बनाकर रख दूंगी। मैंने कहा, मम्मी मैं कल तुम्हारे साथ काम पर नहीं जाऊंगी, बहुत बड़ा घर है, मैं वहाँ काम नहीं कर सकती। मेरी माँ कहने लगी, अब तुम बड़ी हो गई हो, इसलिए अभी से काम करने की आदत डालो। महंगाई दिन पर दिन बढ़ती जा रही है, ऐसे में मैं अकेले घर का खर्चा नहीं उठा सकती। मम्मी की मजबूरी सुन मैं चुप हो गई थी, लेकिन अब तो रोज़ का यही काम था। मम्मी अपनी मालकिन के साथ कमरे में अंदर चली जाती और मैं सारा काम करती रहती। मुझे वहाँ पर गुस्सा भी आने लगा था और हैरानी इस बात पर होती थी कि मम्मी जब कमरे से बाहर आती तो पसीने से भीगी होती, उनकी आंखें रेड और थकी थकी सी होती। एक बार मैंने माँ से कह दिया कि मम्मी आप तो कोई काम भी नहीं करती, देखने में ऐसी ही थकी हुई लगती हो जैसे सारे घर का काम तुमने ही किया हो। वह कहने लगी कि मैं कौन सा आराम करती हूँ, मेरा काम तो। यह कहकर वह चुप सी हो गई। फिर एक लंबी सांस भरकर बोली, गरीबी एक बहुत ही बड़ी मुसीबत है, जिसके घर को लग जाए उसे बर्बाद कर देती है। मैं यही सोचती कि पता नहीं मम्मी इतनी मुश्किल मुश्किल बातें कहाँ से सीखी है। मेरी माँ बहुत खूबसूरत थी। मेरी मम्मी वो हर चीज़ मुझे खिलाती जिसकी मैं ख्वाहिश करती थी। हम लोग इस महंगाई के दौर में बकरे का गोश्त खाते थे। जब मैं मम्मी से पूछती, माँ तुम क्यों इतना महंगा गोश्त खरीद रही हो, तो वो कहने लगती, तुम भी मेरे साथ इतनी मेहनत करके कमाने लगी हो, तुम्हें अच्छा खाना पीना खाने की ज़रूरत है। मम्मी खुद भी अच्छा खाना नहीं खाती थी, मुझे पेट भरकर भुना हुआ गोश्त खिलाती।
और खुद बचा हुआ खाना खाती। कभी कभी मैं सोचती थी, कैसी महंगाई है जो मेरी माँ के लिए है, लेकिन मेरे लिए नहीं। मेरी माँ की खूबसूरती अब फीकी पड़ने लगी थी। एक दिन कुछ मेरी आंखों ने जो देखा, मुझे अपनी आंखों पर यकीन करना मुश्किल था। मेरी माँ अक्सर अपने कमरे की अलमारी लॉक रखती थी। मुझे भी मना करती कि मेरी अलमारी को हाथ मत लगाना, लेकिन आज वह बहुत जल्दी में थी। मैं बड़ी हो रही थी, इसलिए मम्मी मुझसे कहने लगी कि तुम अब चादर ओढ़ कर जाया करो। मैं मम्मी की अलमारी से अपने लिए चादर निकालने लगी तो वहाँ कपड़ों के नीचे मैंने एक ऐसी चीज़ देखी कि मेरा दिल धड़कना भूल गया। मेरी माँ मुझे बाहर से पुकार रही थी। मैंने चादर ली और कमरे से बाहर आ गई। मम्मी आज फिर से उस मालकिन के कमरे में थी। मेरा आज काम करने का बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था। मैंने सोचा, आखिर यह मालकिन मेरी माँ को रोज़ अपने कमरे में क्यों ले जाती है और तीन चार घंटे मेरी माँ से क्या काम करवाती है। मैंने आज इस घर की सफाई दिल से नहीं की थी। थोड़े थोड़े ही सारे काम किए और मालकिन के दरवाजे के पास जाकर खड़ी हो गई और मैंने दाएं बाएं देखा कि शायद मुझे कोई खिड़की नज़र आ जाए जिससे मैं अंदर झांक सकूं कि मम्मी ऐसा भी क्या काम करती है कि इतनी थकी हुई होती है, लेकिन वहाँ कुछ ना था। फिर मेरी नज़र दरवाजे के हॉल पर पड़ी। मैंने उस हॉल से झांका, लेकिन कमरे की बत्ती बंद थी, बस नाइट बल्ब जल रहा था। कमरे में हर जगह अंधेरा था, इसलिए मुझे ठीक से कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। बस कमरे में सामने की खिड़की नज़र आ रही थी, जिसके सामने पर्दा लगाकर रोशनी को आने से रोका गया था। मुझे बिल्कुल मायूसी सी हो रही थी। मैंने कई बार मम्मी से पूछा था कि मालकिन अपने कमरे में ले जाकर क्या काम करवाती है, लेकिन मेरी माँ हर बार बात को टाल देती थी। लेकिन अब मैंने भी ठान ली थी, मैं हर हाल में यह बात जानकर ही रहूँगी। मैं अभी भी उसी हॉल से देख रही थी कि मुझे लगा जैसे मेरे पीछे कोई खड़ा है। अभी मैं इग्नोर कर ही रही थी कि मालकिन के घर में तो कोई नहीं है, फिर ये कौन हो सकता है कि तभी मेरे कंधे पर किसी ने हाथ रखा। मैं तो बुरी तरह से हड़बड़ा गई और झट से पीछे हटी। मेरा दिल ऐसे हो गया था कि धड़कना भूल गया हो। जब मैंने पीछे पलट कर देखा तो सामने खड़ा नौजवान सा लड़का मुझे ही घूर रहा था। मैं बुरी तरह से डर गई थी। मुझे यहाँ काम करते एक महीना हो चुका था, लेकिन अब तक किसी नौजवान को यहाँ आते जाते नहीं देखा था। उस लड़के के हाथ में एक बैग था। वह मुझे तिरछी नज़रों से देखकर बोला, ए लड़की, मेरी माँ के कमरे में क्या ताका झांकी कर रही हो? मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी आवाज़ गले में ही कहीं फंस गई हो। मैंने उल्टा सीधा बोलना शुरू कर दिया, कक्कू कुछ नहीं, मैं मैं वह मेरी मम्मी। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या जवाब दूं। मैं भी चुप हो गई। वह कहने लगा, चोर हो, मैं जल्दी से बोली, बिल्कुल नहीं। मेरे जवाब से उसने मुझे एक नज़र सर से पैर तक देखा, फिर बोला, कौन हो तुम? मैंने कहा, मैं अपनी मम्मी की बेटी हूँ। मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा था, मुझे नहीं पता था कि मैं क्या जवाब दे रही हूँ। वह मेरी जुबान पर मुस्कुराने लगा, कहने लगा, सब अपनी मम्मी की बेटियाँ और बेटे ही होते हैं, मैं भी अपनी मम्मी का बेटा हूँ, लेकिन तुम यह बताओ कि तुम इसके अलावा क्या हो? मैंने कहा, मैं इस घर की नौकरानी की बेटी हूँ, यहाँ काम करती हूँ। न जाने मैं क्यों बदहवास सी थी। मेरी बात सुनकर उसने अपना बैग एक तरफ रखा और सामने रखे सोफे पर जाकर बैठ गया और अपने पाँव सामने रखे शीशे के टेबल पर रख दिए और फिर मुझे इशारे से अपने पास बुलाने लगा। कहने लगा, ए लड़की आओ, मेरे जूते उतारो। यह सुनकर मुझे हैरानी हुई थी। मैं एक नौकरानी की बेटी तो थी, लेकिन ऐसा काम कभी भी नहीं कर सकती थी। मैंने साफ साफ इनकार कर दिया, मैं ऐसा काम नहीं करती। मेरी बात सुनकर वह बोला, अच्छा, माँ के कमरे में ताका झाकी करती हो और काम नहीं करती। बात सुनो मेरी, अगर मैंने तुम्हारी इस हरकत को माँ को बता दी तो वह तुम्हें अभी के अभी नौकरी से निकाल देगी। यह सुनकर तो मेरे होश उड़ने लगे थे। मैंने कहा, आप ऐसा कुछ मत कहना, मेरी मम्मी मुझे बहुत मारेगी। मेरी बात सुनकर वह मुझसे कुछ नहीं बोला, बस अपने पैरों में पहने जूते की तरफ इशारे करने लगा। मैं बेबसी से उसके पास पहुंची। वो सत्रह अठारह साल का लड़का था, शक्ल भी उस मालकिन से ही मिलती थी, लेकिन था बहुत घमंडी किस्म का। मैं उसके पास रखे शीशे के टेबल के पास बैठ गई और उसके जूते उतारने लगी। मैंने जब उसके जूते उतार कर एक तरफ रख दी तो वह मुझसे पानी का एक गिलास मांगने लगा। मैं किचन में आ गई। पहले अपने हाथ अच्छी तरह से धोए, फिर उस लड़के को पानी दिया। इतने में कमरे का दरवाज़ा खुल चुका था। वह मालकिन अपने बेटे को देखकर बेहद खुश थी। वह हॉस्टल में रहता था, यहाँ कुछ दिन छुट्टी बिताने आया था। मेरी माँ अभी भी थकी थकी पसीने से भीगी हुई थी। वो लड़का शायद मेरी माँ को जानता था। उन्हें देखकर नमस्ते करने लगा। मेरी माँ ने भी उसे नमस्ते का जवाब दिया और फिर मम्मी ने वापसी की इजाज़त मांगी और मुझे अपने साथ लिए वह इस बंगले से बाहर निकल गई। अगले दिन जब मैं मम्मी के साथ काम पर गई तो वह लड़का नाश्ता कर रहा था। मेरी माँ फिर से मालकिन के कमरे में ही जा चुकी थी। मैं बंगले की सफाई करने लगी। वह लड़का एकदम मुझे ही देखे जा रहा था। मैंने भी खूबसूरती अपनी माँ जैसी ही पाई थी। मेरी उम्र पंद्रह साल थी। मैं जब उस लड़के के कमरे में सफाई के लिए गई तो वह मेरे पीछे कमरे में आ गया। मुझे हैरत उस वक्त हुई जब उसने कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया था। मेरा दिल डर के मारे कांप कर रह गया था। वो मुझे बड़ी अजीब नज़रों से देख रहा था। मेरे पास आ गया।
मैं फ़ौरन पीछे हटी और कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी, लेकिन इससे पहले वह उस दरवाजे के पास पहुंच गया था। मेरी जान ही निकल गई थी जब उसने कमरे के दरवाजे की कुंडी लगा दी और अपने कदम मेरी तरफ बढ़ाने लगा। कहने लगा, कल तुम उस कमरे में झांक कर क्या देखने की कोशिश कर रही थी? एक एक कदम मेरी तरफ बढ़ाते हुए पूछ रहा था। मैंने कहा, मुझे बाहर जाना है, आपने दरवाज़ा क्यों बंद किया? वो मेरी बात को नज़रअंदाज किए मुझे बड़े गौर से देख रहा था। उसकी तेज नज़रों से मेरे पूरे शरीर में सनसनी दौड़ गई थी। तुम्हें बहुत शौक है दूसरों के कमरे में झांक कर यह देखने का कि वहाँ क्या हो रहा है। और वह हंसने लगा, कहने लगा, मैं तुम्हें बताऊं कि बंद कमरे के पीछे क्या होता है। उसकी बात से मेरे शरीर में गुस्से की लहर दौड़ आई थी। इससे पहले कि वह मेरे पास आता, मैंने मम्मी मम्मी चिल्लाना शुरू कर दिया, लेकिन उसने मेरे मुंह पे हाथ रख दिया और कहने लगा, अगर शोर मचाया तो तुम्हारा गला दबा दूंगा। यह कहकर उसने मेरे मुंह से हाथ हटाया और कमरे का दरवाज़ा भी खोल दिया। मैं कमरे से बाहर निकल आई। उस लड़के ने अपने कमरे का दरवाज़ा तेज़ी से बंद कर लिया। मैं इस तरह परेशान थी कि रोने लगी थी। मैं सोच चुकी थी अब यहाँ काम करने नहीं आऊँगी। मैंने बाकी का काम रोते हुए किया था। मम्मी जैसे ही मालकिन के कमरे से बाहर निकली, मुझे रोता देखकर परेशान हो गई। मुझसे रोने की वजह पूछने लगी। मैं उस वक्त मालकिन के सामने कुछ नहीं बोली। मैंने कहा, मेरे सिर में बहुत दर्द हो रहा है। मैं पूरे रास्ते में रोती रही। मेरी मम्मी मुझे घर के बजाय डॉक्टर के क्लिनिक ले जाने लगी, लेकिन मैंने मना कर दिया। घर जाकर मैं मम्मी से लगकर फूट फूट कर रोने लगी और उस लड़के की बातें भी बता दी। मेरी माँ बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। मैंने कहा, मम्मी मुझे उस बंगले में काम करने नहीं जाना है। मेरी माँ ने मुझे चुप करवाया और कहा, कल से वह अकेले ही जाया करेगी। अगले दिन मैं घर पर ही रही थी, लेकिन उस दिन जब मम्मी घर पर आई थी, उनका चेहरा रेड हो गया था। वह बहुत ज़्यादा थकी थी। आते ही बिछी चारपाई पर लेट गई। जब मैंने मम्मी को छूकर देखा तो वह बुखार से तड़प रही थी। मैंने जल्दी से मम्मी को पानी पिलाया, खाना खिलाया और घर पर रखी बुखार की दवा भी दी। रात भर मैं मम्मी का सिर दबाती रही। उसे अभी भी तेज बुखार था। वह नींद में ही हाय हाय कर रही थी। मेरे पास रिश्ते के नाम पर सिर्फ एक मम्मी ही तो थी। अगर उसे भी कुछ हो जाता तो मैं कैसे जी सकती थी। सुबह तक मम्मी का बुखार तो काफ़ी हद तक कम हो गया था, लेकिन थकावट बहुत ज़्यादा थी। इसके बावजूद वह मालकिन के घर जाने को तैयार थी। मैंने माँ से कहा, वह आज छुट्टी कर ले, लेकिन वह कहने लगी कि छुट्टी नहीं कर सकती, वरना नौकरी छूट जाएगी। मैंने कहा, तो ठीक है, आज मैं अकेले काम पर चले जाती हूँ। मेरी बात सुनकर मम्मी की रंगत उड़ गई थी। वह कहने लगी, नहीं, मैं तुम्हें कभी अकेले नहीं भेज सकती। इस बार मम्मी के साथ मैं भी उस बंगले में चली गई, लेकिन मेरी माँ की तबीयत ठीक ना थी। वहाँ पहुंचकर वह बिल्कुल बेहाल सी हो चुकी थी।
मैंने उनसे कहा, वह एक जगह पर बैठ जाए, मैं सारे काम खुद कर लूँगी। वह ज़मीन के एक कोने में बैठ गई। उस मालकिन का बेटा आज मुझे कहीं भी नज़र नहीं आया था, शायद वापस हॉस्टल जा चुका था। मैंने पूरे घर की सफाई की। मम्मी एक कोने में बेहाल सी लेटी थी। जब सारे काम ख़त्म हो गए तो वह मालकिन कहने लगी कि तुम्हारी माँ तो बहुत बीमार है, इसके हिस्से का काम कौन करेगा। यह सुनकर मुझे उस मालकिन पर गुस्सा आने लगा, अफसोस भी होने लगा। मैंने कहा, माँ बीमार है। वह कहने लगी, मैं कुछ नहीं जानती, मुझे अपना काम पूरा करवाना है, तुम्हारी माँ से नहीं होता तो तुम करो। मैंने हामी भर ली। राज तो मुझे भी जानना था कि वह मालकिन घंटों मेरी माँ से क्या काम करवाती है, जो मेरी माँ की अलमारी में हजारों के कई नोट पड़े रहते हैं। लेकिन जैसे ही मैं मालकिन के कमरे में जाने लगी, मेरी माँ मुझ पर चिल्लाने लगी, कहने लगी, तुम अंदर नहीं जाओगी। शायद मेरी मम्मी पास में ही थी, इसलिए मेरी और मालकिन के बीच की बातें सुन ली थी, इसलिए इतने तेज बुखार में भी बोल पड़ी थी। बहुत मुश्किल से वह उठी और मुझे बाहर लेकर आ गई। शाम को मैं अपनी मम्मी को डॉक्टर के पास लेकर गई। अगले दिन मेरी मम्मी गहरी नींद में सो रही थी। मैं चुपके से घर से बाहर निकल गई। अब तो मैं सोच में पड़ गई थी कि मुझे भी मालूम हो कि बंद दरवाजे के पीछे का क्या राज है। मैं इस बार अकेले बंगले में चली गई थी। वह मालकिन मुझे अकेला देखकर मेरी माँ के बारे में पूछने लगी। मैंने कहा, उनकी तबीयत ठीक नहीं है। पहले तो उस मालकिन ने मुझसे घर का सारा काम करवाया, फिर उसके बाद कहने लगी कि मैं वह काम करूँ जो मेरी माँ करती थी, वो मुझे उससे डबल पैसे देगी जितना मेरी माँ को देती थी। मैं उसकी बात मान गई। उस वक्त मुझे पैसे चाहिए नहीं थे, बस मेरी यह जानने की दिलचस्पी थी कि वह मेरी माँ से क्या काम करवाती है कि जब मेरी माँ कमरे से बाहर आती है तो मेरी माँ थकी थकी होती है। मैं जब उस मालकिन के कमरे में गई तो पूरे कमरे में अंधेरा छाया हुआ था। उस मालकिन ने एक नाइट बल्ब ऑन किया और खुद वॉशरूम में चली गई। मैं धड़कते दिल के साथ उस कमरे में बेड पर बैठ गई। कुछ देर बाद जब वह मालकिन वॉशरूम से बाहर निकली तो उसने रात का कपड़ा पहन रखा था। मुझे देखकर हैरत हुई। जब वह मालकिन ने कमरे की कुंडी लगाई तो मेरे होश ही उड़ गए थे। मैं समझ नहीं पा रही थी कि वह मुझसे क्या काम करवाना चाहती है। मैं खड़ी हो गई, लेकिन इतनी देर में वो मेरे पास आ गई और फिर उसने मेरे हाथ में जैतून के तेल की शीशी पकड़ा दी। कहने लगी, मैं इससे मसाज करूं, और वो भी बिना रुके। मुझे उनका मसाज करना था। वह एक मोटी सी औरत थी और उसके शरीर में दर्द की शिकायत रहती थी। वो हर रोज़ मेरी माँ से तीन चार घंटे मालिश करवाती थी। मेरी माँ थकान से बेहाल सी हो जाती थी और कभी-कभी थकान से रोने लगती कि गरीबी भी इंसान को किस कदर थका कर रख देती है। लगातार दो घंटे इस औरत का मसाज करने के बाद मैं आज खुद पसीने से भीग चुकी थी। उस औरत ने अपने पर्स से मुझे दो हज़ार रुपये निकाल कर दिए। कहने लगी, यह बीमारी मेरी बहुत बड़ी मजबूरी बन गई है।
इस जैतून के तेल में कुछ खास जड़ी बूटियां हैं। इसकी मालिश के बाद ही मैं कुछ चल फिर सकती हूँ, वरना एक कदम भी उठाने पर मेरी चीखें निकल जाती हैं। फिर कहने लगी, मुझे तुम्हारी माँ ने बताया था कि मेरे बेटे ने तुम्हारे साथ बदतमीजी की थी। मैंने उसे इस बात पर बहुत डांटा था और तुमसे भी माफ़ी मांगती हूँ। आगे वह तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। मैंने उसे जवाब नहीं दिया और कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई। मुझे माँ के बारे में हर सवाल का जवाब मिल चुका था। मैं जितना भी अपनी माँ की इज्जत करती थी उतना कम ही था। मेरे लिए वो एक महानायक थी। न जाने मैंने क्यों उनकी शराफत को शक की नज़रों से देखा था। हर बंद दरवाजे के पीछे सिर्फ पाप नहीं होते, यह बात मुझे अच्छी तरह समझ में आ गई थी। दोस्तों, आपको हमारी ये मज़ेदार कहानी कैसी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि आपके पास भी ऐसी कोई प्यारी सी कहानी है या फिर ऐसी कोई कहानी जिससे कुछ शिक्षा मिले तो आप हमारे साथ उसको ज़रूर शेयर करें। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसी ही ज़बरदस्त कहानी या टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ व मंगलमय हो।